हालो फेंज बहुत स्वागत है आपका इस वीडियो क्लास में इस वीडियो क्लास में मैं डिसक्स करूंगा बैस्ट इस्पॉर्टिंग रसके कुछ कुश्चन्स अभी बेंकिंग और एससे ग्रेम्स के लिए यह सीरीज का पाथ तू है इसका पाथ वन भी आप जरूर देखे की सभी एक्जैम्स के लिए अब देखे यहां पर एक यह स्पॉर्टिंग का कुश्चन है और इस तरह के कुश्चन्स इस समय डेफिनिटली पूछे जा रहे हैं और आगे भी पूछे जाएंगे अब देखे इसको देखिए बिंग शॉर ऑफिस करियर टू प्रोग्रेस ही अपने दूसरे ऑप्संस वो अपने कॉलिक के साथ डिसकस कर रहा था चैसका साही निकल रहा है यदि आप अपने करियर के बारे में शॉर हैं तो आप दूसरे जो ऑप्संस हैं उनको आप डिसकस क्यों करेंगे बहुत ही अच्छा ये क्वेश्चन है और ये करेंट ट्रेंट का कॵेश्चन है ऐसे ही कॵेश्चन सिस्ते में पूछे आ रहे हैं तो बिंग शॉर न बोलते हुए यहां पर हम बोलेंगे बिंग अन्शॉर बिंग अन्शॉर ऑफिस करियर टू प्रोग्रेस क्योंकि उसको कुश्चिन का आंसर आपका होगा तो इस तरीके के कुश्चिन्स इस समय पूछे जाते हैं और एक यह वकैबलरी की इबुक है इसमें करीब 20,000 वोट्स है और सभी कम्टिटिव एक्जेम्स के लिए SSC और बैंकिंग और दूश्रे सभी कम्टिटिव एक्जेम्स के लिए नॉलेज गेन करने के लिए स्पूकर इंग्लिश के लिए डिस्क्रिप्टिव इंग्लिश के लिए हाई यूस्फुल ये इबुक है इसका लिंक में नीच इस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगा वहां से इसको आप 149 रुपीज में आप ले सकते हैं तो यहां से हम देखते हैं इसका इसका एक मातर परपस था कि उसके थूँ उनके जो इंट्रेस्ट है जो बिजनिस इंट्रेस्ट है उनको वो आगे बढ़ा सके फरदर का मतलब है उसको वो आगे बढ़ा सके लेकिन यहां पर देखिए यहां पर ओफ जो है ध्यान से देखिए यहां पर ओफ यह पर यह प्रिपोजिशन है और प्रिपोजिशन के बाद हम रड़ एंगी फॉर्म लगाते हैं तो यहां पर यह जो है, इसमें हम ING form लगाएंगे, वर्ब, वर्ब की तरह काम कर रहा है, फर्दर यो वर्ड है, इसले इसको हम बोलेंगे फर्दरिंग, ठीक है, फर्दरिंग इसको हम बोलेंगे यहां पर, तो यहां पर आपका सही आंसर होगा, थर्ड, देखें, कितना and technological innovation मतलब चाइना की जो राइजिंग पॉवर है वो बेजड है उसकी कि सक्सेस पर इकनोमिक सक्सेस पर और ड्याकर है यहां पर दिए लिक यह जो रर्ड है यह जो वर्ड है यह गलत है यहां पर ठीक है तो यह word कहां दिया है यह word इसमें यहां पर दिया है तो इसलिए इसका अंसर होगा second चलिए आगे next question हम देखते हैं the major challenge they face is employee selection and retention employee को किस तरीके से select करना है employee को किस तरीके से retain करना है यह उनके लिए सबसे बड़ा challenge है तो सबसे बड़े को हम क्या बोलते है major और सबसे छोटे को हम क्या बोलते है minor तो major की spelling क्या होती है m-a-j-o-r यह major जो है इसका मतलब होता है उपाय करना जैसे हम बोलते हैं कि government ने कुछ measures लिये हैं तो यहां पर major ना बोलते हुआ major बोलेंगे और first इसका सही answer आपका होगा question number four का answer होगा first चले यहां पर हम आगे देखते हैं pollution of vehicles is the single greatest contributor to global warming मतलब global warming के लिए सबसे बड़ा जो contributor है वो क्या है vehicle का pollution अब देखे देखने में यह sentence बिल्कुल सही लगता है लेकिन इसी तरीके की जो subtle mistakes होती है वो competitive exams में पूशी आती है pollution of vehicle देखने में सही लग रहा है लेकिन सही होगा pollution from vehicle pollution from vehicle कहना सही होगा क्योंकि pollution vehicle से निकलता है vehicle का pollution नहीं होता vehicle का part नहीं है pollution vehicle से निकलने वाली चीज है ठीक है तो इसमें अरे यह options गलत होगा इसमें तो इसमें यह पार इसमें गलत होगा चले आगे हम देखते हैं लेडी ही मैट एट पाती वर्क फॉर एं इंजिनरिंग कमपनी अब देखे यह भी अच्छा सेंटेंस है यहां पर हम क्या बोल ले एं है कि जिस लेडी से वह पाती में मिला था वो इंजिनरिंग कमपनी के लिए काम करती थी तो क्या यह लेडी जो है देखे यह पूरा यह पर्टिकुलिवड़ी हुई इसको हम पर्टिकलर्राइज कर रहे हैं मिंद्ध जिस तरसी फार किया इवे लेड़ी ऑऔ to गल्सफदर फॉर्वेड हिजटए लोगा वड़िक्श और है develop the करना मना करना और फॉर्बीट का मतलब होता है not allow यह नहीं फॉर बिट वाले सेंटेंस में हम not का प्रयोग नहीं करेंगे जर सीपर फ्लॉस माना जाएगा तो इससेंटेंस होगा गल्स फादर फॉर्बेट his daughter to get close to him. Not, हम यहाँ पर नहीं लगाएंगे. फिक है? तो इसमें आपका answer होगा आपका first. First इसमें आपका answer होगा. Not नहीं आएगा. चलिए आगे देखते हैं I can only offer you my idea of what should be a provincial paper. I can only offer you my idea of यहाँ तक यह sentence है. यहाँ से देखिए what should be a provincial paper. क्या यहाँ पर question mark है? यहाँ पर question mark नहीं है. इसका मतलब यह जो है पूरा sentence, यह question pattern नहीं हो सकता. यह question pattern है. What should be a provincial paper? यह होना चाहिए what a provincial paper should be. ठीक है? यह जो helping verb है या model है यह end में जाएगा पहले subject आएगा. यह जो subject यह question नहीं है. तो यह जो इस question में आंसर होगा आपका, इस question का आंसर होगा आपका third. ठीक है? चलिए आगे देखते हैं, यह भी एक बहुत ही important sentence है. I can give you no assurance. मतलब में आपको कोई assurance नहीं दे सकता कि यह statement है, यह truthful है के नहीं, यह सही है के नहीं. और truthful statement को हम बोलते हैं, truthful less को हम बोलते हैं, veracity. यह noun है, veracity और veracity यह noun है. ठीक है, तो यहाँ पर हम veracity बोलेंगे ना कि veracity. तो यह इसका सही आंसर होगा third. अब देखे, यह sentence price of beef is a strong indication for higher meat cost to come. मतलब, wholesale price beef की जो wholesale price उसमें एक बड़ोतरी देखी गई है, और यह indication यह इस बात का है कि meat की जो cost है, उसमें ज़्यादा cost आ रही है, wholesalers को. देखे, indication जो word है, इस indication के बाद हम हमेशा off लगाते हैं, हम for नहीं लगातें. Indication of किसी चीज की पहचान. ठीक है? तो यहाँ पर आपका सही answer होगा, third. Question number 11 देखते हैं, I shall avail of this opportunity to meet you there. Avail का मतलब होता है फाइदा उठाना. और avail avail actually transitive verb है, इसके बाद object का आना ज़रूरी है. तो इसमें object तो है नहीं, देखे, यह subject है, यह verb है, shall avail, और this opportunity जो है, यह proposition का object है, of, यह propositional object है, verb का object नहीं है यहाँ पर. तो इसको हम, verb का object चुकी नहीं है, इसलिए यहाँ पर हम बोलेंगे, I shall avail myself. इसको हम reflexibly use करते हैं. तो यहाँ पर I shall avail myself होना चाहिए. तो fourth इसमें सही answer आपका होगा. नेक्स कोशन देखते हैं, यह भी एक टिपिकल SSC या बैंकिंग का कोशन है, आर, वेदास और उपनिशत, ask us to tread the path of honesty. देखने पर यह sentence काफी सही लगता है, और काफी सार इस्ट्रेंट इस question में answer लगाएंगे, no error. लेकिन यह थी थोड़ा सा बारीकी से word है, यह थोड़ा सा इन एप्रोप्रियेट है यहाँ पर, इसके स्थान पर हम बोल सकते advice, क्योंकि वेद और उप्रेशद हमें advice करते हैं, हम से पूछते नहीं है, ठीक है, तो यहाँ पर आपका सही आंसर होगा, fourth, advice हम बोलेंगे, next question हम देखते हैं, my sister and myself, देखिए, इसमें दो pronoun है, my sister जो है, यह third person है, myself जो है, फस्ट person है, तो normal pronoun का जो sequence होता है, वो होता है, two, three, one, यानि second person, third person, first person, तो third person और first person का sequence तो इसमें सही है, लेकिन यहाँ पर चुकि यह जो pronouns हैं, यह subject हैं, तो इनका subjective case में होना ज़रूरी है, तो यह तो subjective case में है, लेकिन यह subjective case में नहीं है, तो my sister and I हम बोलेंगे इसमें, ठीक है, और sequence सही है इसमें, तो इसमें first answer आपका होगा, question number 13 का, question number 14 देखते हैं, hangal asked his wife, what had she prepared for the dinner, देखिए यह भी same pattern पर ही question है, कि यहाँ पर, जदी आप देखें, तो यह question pattern बना दिया गया है, इसको, what लगा दिया गया है, what के बाद head लगा दिया गया है, लेकिन यह question pattern नहीं है, अगर question pattern होता, तो यहाँ पर question mark होता, इस sentence के end में, यहां पर हम बोलेंगे what she had, what had c के स्थान पर बोलेंगे what she had, यानि third इसमें आपका सही आंसर होगा, ठीक है, question number 15 देखते हैं, what is producing enough for every citizen but still there is hunger and malnutrition, and it is, यह भी काफी अच्छा question है, देखिए यहां पर आप देखिए, यह दो चीए हैं, hunger and malnutrition, इसलिए हम there is ना बोलते हुए, हम बोलेंगे there are, यहां पर, यहां पर, क्योंकि दो चीए हैं, hunger and malnutrition, और यहां पर year after year, यह जो है, यह सही है, यहां पर यह आंसर होगा आपका थद, तो इस तरीके से इस वीडियो प्लास में, मैंने 15 questions ले हैं, और I hope आपको यह पसंद आया होंगे, इसका English version भी मैं अप्रूट कर दूँगा इस चैनल पर, उसको आप English to English देख सकते हैं, और यदि आप किसी भी competitive exam की तैयारी कर रहे है तो धाईजर वर्ड्स की यह vocabulary की e-book है, इसको आप जरूर लें, यह highly useful रहेगी lifetime validity के साथ, इसका link आपको नीचे description box में मिल जाएगा, कोई भी doubt your query है, तो इन numbers पर आप मुझे बता सकते हैं, और इस video के end में, नीचे आप comment करके जरूर बताइए, यह कैसा लगा आपको यह video class इस video में इतना ही, अमें आप से लोंगा next video class में, thank you.